अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें आपका MPPSC हो गया या एमपी व्यापम के तमाम एग्जाम होते रहते हैं, शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, पुलिस कांस्टेबल के लिए होते रहते हैं, एसआई दरोगा हो गया, या फिर आप देखिए जेल प्रहरी, पटवारी, अनेकों एग्जाम होते हैं इस तरह के। और इन सब के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिएगा, आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जो मध्य प्रदेश में वर्तमान में घटनाएं घटती रहती हैं उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस अच्छी खासी संख्या में पूछे जाते हैं, जिन्हें आप लोग करंट अफेयर्स कह देते हैं, mp current affairs, समझ रहे हैं आप लोग। और अभी तक आप लोग देखेंगे कि जनवरी से लेकर जून महीने तक की 2022 की जो भी घटनाएं रही उन्हें एक एक महीने को हम लोगों ने कवर किया है। और मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स 2022 के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसी में सभी क्लासें आपकी डली हुई है, जाकर आप लोग देख सकते हैं। आज की इस क्लास में हमें जुलाई 2022 में जो घटनाएं घटी हैं मध्य प्रदेश में उनके बारे में एक ओवरव्यू लेना है और जो आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण तथ्य होंगे, पॉइंट होंगे, उन्हें भी एक एक करके हम लोग देखेंगे। और इससे पहले आप लोग एक बार मध्य प्रदेश को देख लीजिए। देखिए हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप देखेंगे आपको मध्य प्रदेश दिखाई देगा। ये है मध्य प्रदेश, भोपाल इसकी राजधानी है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था और 1 नवंबर को आप लोग मध्य प्रदेश दिवस मनाते हैं। मध्य प्रदेश नाम किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, देश के पहले प्रधानमंत्री साहब ने। मध्य प्रदेश को हृदय प्रदेश का नाम किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। इसकी सीमा आप देखिए उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से लगती है। पहले छत्तीसगढ़ भी मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था और क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य मध्य प्रदेश ही था, लेकिन 1 नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बन गया था। और अब आप देखेंगे क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर है। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? भौगोलिक क्षेत्रफल 3,08,245 किलोमीटर देखने को मिलता है, कहीं 3,08,252 वर्ग किलोमीटर देखने को मिलता है। ये जरूर याद रखिएगा। और जैसा कि आप सभी जानते हैं मध्य प्रदेश में विधानसभा में 230 सीटें हैं और राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें आपको देखने को मिलती हैं। और ये देख लीजिए, ये मध्य प्रदेश आपको दिखाई दे रहा है इसमें। तो चलिए पहली खबर हम लोग देखते हैं इसमें। 3 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग ने निर्वाचन के लिए उपयोग में आने वाली ईवीएम के संधारण के संबंध में विस्तृत निर्देश जारी किए हैं। और आप लोगों को बता दूं कि जो मध्य प्रदेश में स्थानीय चुनाव होते हैं ना, इनके लिए आप, आपके राज्य में मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग है। चाहे सरपंच का चुनाव हो या आप देखिए नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम के चुनाव हो, और जो आपके विधानसभा, विधान परिषद और राज्यसभा के चुनाव होते हैं ना, इनके लिए आप देखते हैं ये सब चुनाव कौन करवाता है? भारतीय निर्वाचन आयोग। वो भी संवैधानिक संस्था है और अनुच्छेद 324 के तहत उसकी स्थापना की गई है। और आप देखिए 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी और नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। और मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग के बारे में भी आप लोग याद रखिएगा, इससे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव राकेश सिंह ने कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारियों के पास ईवीएम पहुंचाने से लेकर मतगणना के पश्चात इनका संधारण कैसे किया जाना है के संबंध में निर्देश दिए हैं। और इसमें स्पष्ट किया गया है कि निष्पक्ष, निर्भीक, पारदर्शी और विश्वसनीय निर्वाचन प्रक्रिया के लिए जिला निर्वाचन अधिकारी, रिटर्निंग ऑफिसर और मतदान केंद्र, मतगणना स्थल, स्ट्रांग रूम तक ईवीएम मशीनों की व्यवस्था कैसी होनी चाहिए। राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव ने यह भी कहा है कि रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा निर्वाचन के लिए आवंटित ईवीएम के समस्त ट्रैकों को चयनित अस्थायी ईवीएम स्ट्रांग रूम में मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों की उपस्थिति में बेहतर रीति से संधारित करना होगा। और प्रशिक्षण एवं जन जागरूकता के प्रयोजन के लिए प्रयोग प्रदाय की गई ईवीएम को स्ट्रांग रूम में से पृथक कक्ष जो कि उसी भवन में हो आरक्षित कर संधारित किया जाएगा। क्या किया जाएगा? संधारित किया जाएगा। और इसमें आप देखेंगे कि आर ओ रैंडमाइजेशन में आवंटित मतदान केंद्र तथा वार्ड रिजर्व यह कमीशन रिजर्व ईवीएम को कमीशनिंग के लिए निकालते समय स्ट्रांग रूम को अभ्यर्थियों उनके अभिकर्ताओं की उपस्थिति में बेहतर रीति से बोला जाएगा। और कमीशनिंग के बाद मतदान केंद्र तथा वार्ड वार रिजर्व के लिए तैयार की गई ईवीएम को यथा निर्धारित अस्थायी स्ट्रांग रूम में संधारित कर विहित रीति से स्ट्रांग रूम को सील किया जाएगा। और कमीशन के दौरान नॉन वर्किंग पाई गई ईवीएम एवं रिटर्निंग ऑफिसर के पास शेष कमीशनिंग रिजर्व ईवीएम जो कि मतदान के लिए उपयोग में नहीं लाई जा रही को स्ट्रांग रूम से पृथक कर, और जिसमें आप देखेंगे प्रशिक्षण और एवं जन जागरूकता के लिए आवंटित ईवीएम को भी रखा जाएगा। और आप देखें साथ संधारित किया जाएगा। और सामग्री वितरण दिवस पर मतदान मतदान दलों को उनके मतदान उनके मतदान केंद्र से संबंधित ईवीएम तथा सेक्टर जोनल मजिस्ट्रेट को उससे संबंधित सेक्टर की वार वार रिजर्व ईवीएम प्रदान करने के लिए स्टोर रूम को अभ्यर्थियों उनके अभिकर्ता कर्ताओं की उपस्थिति में विहित रीति अनुसार खोला जाएगा। ये भी आपको याद रखना है। अगली खबर है आपकी 4 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश शासन ने प्रदेश के दो शहरों इंदौर और भोपाल में होने वाली जी ट्वेंटी समूह की बैठकों के दौरान अंतर्राष्ट्रीय प्रतिभागियों के प्रवास और उनके सत्कार, आवास सुरक्षा व्यवस्था के लिए मुख्य सचिव की अध्यक्षता में समन्वय समिति का गठन किया है। और आपको जी ट्वेंटी के बारे में बताएं तो इसको आप लोग ग्रुप ट्वेंटी कहते हैं, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी के नाम से भी जानते हैं। इसमें आपको 20 सदस्य देखने को मिलते हैं ना, तो उसी को लेकर बात हो रही है।
और इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, 26 सितंबर 1999 में। और इसका उद्देश्य है वैश्विक अर्थव्यवस्था में प्रमुख मुद्दों पर चर्चा करने के लिए व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण औद्योगिक और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाना। 20 सदस्यों में आप देखें अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, फ्रांस, जर्मनी, भारत, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, दक्षिण कोरिया, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, टर्की, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोपीय संघ आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, समन्वय समिति में अपर मुख्य सचिव सामान्य प्रशासन, गृह प्रमुख सचिव औद्योगिक नीति एवं प्रोत्साहन, मुख्य कार्यपालक पालन अधिकारी अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन एवं नीति विश्लेषण संस्थान भोपाल सदस्य होंगे और प्रमुख सचिव पर्यटन को सदस्य सचिव और नोडल अधिकारी बनाया गया है। और याद रहे 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक की अवधि में भारत जी ट्वेंटी के समूह की अध्यक्षता करेगा और इस अवधि में देश के विभिन्न स्थानों पर 190 से अधिक बैठकों का आयोजन भी किया जाएगा। क्या किया जाएगा? आयोजन भी किया जाएगा। अगली खबर आप देखेंगे 4 जुलाई 2022 को ग्रैंड मास्टर अनुराग महामल के नेतृत्व में चवालीसवें शतरंज ओलंपियाड की मशाल टीटी नगर स्टेडियम भोपाल पहुंची और जिसका खेल एवं युवा युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने स्वागत किया है। और इस मशाल को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 19 जून 2022 को दिल्ली के इंदिरा गांधी स्टेडियम से शुभारंभ कर रवाना किया गया था। भारत में चेस ओलंपियाड का पहली बार आयोजन किया जा रहा है और तमिलनाडु के महा महाबलीपुरम में 28 जुलाई से 28 जुलाई से 10 अगस्त 2022 तक लगभग एक सौ सतासी देश के 2000 खिलाड़ी अपने खेल का प्रदर्शन करेंगे। यह शतरंज ओलंपियाड मिसाल मध्य प्रदेश के उज्जैन, इंदौर, भोपाल, सांची, ग्वालियर के प्रमुख स्थलों पर भ्रमण कर नई दिल्ली के लिए रवाना होगी। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये 5 जुलाई 2022 को जारी एन एफ एस ए के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक के पहले संस्करण में मध्य प्रदेश पूरे देश में छठवें स्थान पर रहा है और इस सूचकांक में उड़ीसा पहले स्थान पर है। और केंद्रीय उपभोक्ता कार्य, खाद्य और सार्वजनिक वितरण, वस्त्र और वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने एन एफ एस ए के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक का पहला संस्करण जारी किया है। सामान्य श्रेणी के राज्यों में एन एफ एस ए के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक में उड़ीसा 836 स्कोर के साथ शीर्ष स्थान पर है, जबकि उत्तर प्रदेश आप देखेंगे जीरो दशमलव सात सौ संतानवे स्कोर के साथ दूसरे और आंध्र प्रदेश आप देखेंगे जीरो दशमलव सात सौ चौरानवे स्कोर के साथ तीसरे स्थान पर है। और सामान्य श्रेणी के राज्यों में एन एफ एस ए के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक में मध्य प्रदेश सात सौ छियासी स्कोर के साथ छठे स्थान पर है। और विशेष श्रेणी के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में त्रिपुरा सात सौ अठासी स्कोर के साथ पहले स्थान पर है और उसके बाद हिमाचल प्रदेश जीरो दशमलव सात सौ अंठावन स्कोर के साथ दूसरे और सिक्किम जीरो दशमलव सात सौ दस स्कोर के साथ तीसरे स्थान पर है। इसके अलावा तीन केंद्र शासित प्रदेशों जहां प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण नगद संचालित है, दादरा नगर हवेली, दमन द्वीप 802 स्कोर के साथ शीर्ष पर बने हुए हैं। यह सूचकांक राज्यों के साथ परामर्श के बाद देश भर में एनएफएसए के कार्यान्वयन और विभिन्न सुधार पहलों की स्थिति और प्रगति का दस्तावेजीकरण करने का प्रयास करता है। यह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा किए गए सुधारों पर प्रकाश डालता है और तथा सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा एक क्रॉस लर्निंग वातावरण और स्केल अप सुधार उपायों का निर्माण करता है। और वर्तमान सूचकांक काफी हद तक एनएफएसए वितरण पर केंद्रित है और इसमें भविष्य में खरीद पीएमजेकेएवाई वितरण शामिल होगा। और राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की रैंकिंग के लिए सूचकांक तीन प्रमुख स्तंभों पर बनाया गया है, जो टीपीडीएस के माध्यम से एनएफएसए के एंड टू एंड क्रियान्वयन को कवर करता है। ये स्तंभ कौन कौन से हैं? एनएफएसए कवरेज, लक्ष्यीकरण, अधिनियम के प्रावधान। दूसरा है डिलीवर प्ले, डिलीवरी प्लेटफॉर्म और तीसरा पोषण संबंधी पहल आपको देखने को मिलेगी। अगली खबर की तरफ चलते हैं। या आप देखें 7 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने बताया कि राज्य सरकार ने प्रदेश के उत्कृष्ट अधिकारी कर्मचारियों को रुस्तम जी अवार्ड पुनः प्रदान करने, करने का निर्णय लिया है। और गृह मंत्री ने बताया कि प्रदेश के इकसठ पुलिसकर्मियों को तीन श्रेणी में यह अवार्ड प्रदान किया जाएगा और जिसमें पचास हजार रुपये से लेकर पांच लाख रुपए तक की पुरस्कार राशि शामिल है। नक्सली विरोधी अभियान, आतंकवाद विरोधी गतिविधियां, सांप्रदायिक तनाव, कानून व्यवस्था की गंभीर परिस्थितियों में उत्कृष्ट कार्य करने वाले पुलिस विभाग के अधिकारी कर्मचारियों को यह अवार्ड प्रदान किया जाएगा। और पुरस्कार की परम विशिष्ट श्रेणी में पांच पुरस्कार पांच पांच लाख रुपए, अति विशिष्ट श्रेणी में छह पुरस्कार दो दो लाख रुपए और विशिष्ट श्रेणी में पचास पचास हजार रुपए के पचास पुरस्कारों के साथ प्रमाण पत्र भी प्रदान किए जाएंगे। और याद रहे, रुस्तम जी अवार्ड प्रदेश में दो साल से बंद था। इस अवार्ड के अंतर्गत तीन श्रेणियां होती हैं, इसमें परम विशिष्ट, अति विशिष्ट और विशिष्ट श्रेणी के नग, लिए नगद पुरस्कार और प्रमाण पत्र दिए जाते हैं इसमें। तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए। अगली खबर है, आप देखेंगे नौ जुलाई दो हजार नौ से दस जुलाई 2022 तक राजधानी के जहांनुमा पैलेस में अटल बिहारी वाजपेयी शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय विदिशा एवं हार्निया सोसाइटी ऑफ इंडिया का दो दिवसीय विश्व स्तरीय हार्निया सम्मेलन हुआ है, जिसका शुभारंभ 9 जुलाई को चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने किया था। और इस दो दिवसीय सम्मेलन में देश के विभिन्न राज्यों से 500 से अधिक डॉक्टर और चिकित्सा छात्र शामिल हुए हैं। सम्मेलन में अहमदाबाद में रोबोट के जरिए की जाने वाली सर्जरी का लाइव प्रसारण भी किया गया है। और इस अवसर पर मंत्री सारंग ने मध्य प्रदेश में चिकित्सा विभाग द्वारा मेडिकल नॉलेज शेयरिंग मिशन की भी शुरुआत की गई है। और यह मिशन शुरू करने वाला प्रदेश का पहला, देश का पहला राज्य है आपका मध्य प्रदेश। और इस मिशन के माध्यम से राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चिकित्सा शिक्षा एवं चिकित्सीय उपचार की नवीनतम तकनीक, नवाचारों एवं शोध के विभिन्न आयामों को मध्य प्रदेश के चिकित्सकों एवं चिकित्सा छात्रों तक पहुंचाया जा रहा है। और मंत्री ने कहा है कि मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य है जहां मेडिकल इंक्यूबेशन सेंटर की स्थापना की गई है। भोपाल के गांधी मेडिकल कॉलेज में इंक्यूबेशन सेंटर को विकसित किया जा रहा है और जिससे प्रदेश के चिकित्सकों और चिकित्सा छात्रों को नए चिकित्सा उपकरणों पर शोध एवं उन्हें विकसित करने का अवसर मिलेगा। और मंत्री साहब ने यह भी कहा है कि शल्य चिकित्सा के क्षेत्र में मेडिकल रोबोटिक्स के उपयोग को बढ़ावा देने उद्देश्य से देश के विभिन्न शासकीय और निजी क्षेत्र के चिकित्सा संस्थानों के साथ एमओयू कर आर्थोपेडिक, यूरोलॉजी, न्यूरो सर्जरी के विभिन्न सर्जिकल प्रोसीजर में मेडिकल रोबोट के उपयोग के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी। क्या दी जाएगी? ट्रेनिंग दी जाएगी। और मध्य प्रदेश में थ्री डी पेंटिंग के उपयोग से प्रो प्रोस्थेसिस के विकास, दांत, हड्डियों एवं विभिन्न अंगों की विशिष्ट बीमारियों के परिप्रेक्ष्य में प्रतिकृतियों के निर्माण कर शल्य क्रिया में उपयोग किया जाएगा, जिससे बेहतर रिजल्ट प्राप्त होंगे। तो इन घटनाओं को भी याद रखिएगा आप लोग। चलिए तो अगली खबर है आपके सामने। 11 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश के खनिज संसाधन एवं श्रम मंत्री बृजेंद्र प्रताप सिंह ने बताया कि केंद्र सरकार द्वारा मध्य प्रदेश को खनिज विकास के लिए अपनाई जा रही नीतियों और उल्लेखनीय कार्यों हेतु नई दिल्ली में होने वाले छठवें नेशनल कॉन्क्लेव में पुरस्कृत किया जाएगा मध्य प्रदेश को। और मंत्री ने यह भी बताया कि केंद्र सरकार द्वारा मध्य प्रदेश को दो श्रेणी में क्रमशः प्रथम और द्वितीय पुरस्कार दिया जाएगा और साथ ही राज्य शासन को दो करोड़ रुपए की प्रोत्साहन राशि भी दी जाएगी। और केंद्र सरकार द्वारा वर्ष 2015 से केंद्रीय अधिनियम में किए गए संशोधन के बाद मुख्य खनिजों को ब्लॉकों को नीलामी के माध्यम से आवंटन की पारदर्शी प्रक्रिया अपनाई जा रही है। और मध्य प्रदेश शासन द्वारा इस दिशा में शीघ्रता से कार्य करते हुए नीलामी प्रक्रिया शुरू कर अब तक बावन मुख्य खनिजों के खनिजों के खनिज ब्लॉक की नीलामी की जा चुकी है। और इनमें हीरा, चूना पत्थर, मैगजीन, बॉक्साइड, आयरन और रॉक फॉस्फेट आदि खनिजों के ब्लॉक शामिल हैं। इनमें से आप देखें 27 खनिज ब्लॉक सफलता से नीलाम हो चुके हैं। और नीलामी के बाद खदान संचालित होने पर आगामी 50 वर्षों में राज्य शासन को सैंतालीस हजार दो सौ उनतीस, दो सौ उन्नीस करोड़ रुपए का राजस्व संभावित होगा। और प्रदेश में आगामी चरण में मुख्य खनिजों के 27 ब्लॉकों की नीलामी की कार्रवाई प्रचलन में है। और आप देखेंगे कि याद रहे, नई दिल्ली में होने वाले छठवें नेशनल कॉन्क्लेव का उद्घाटन केंद्रीय कोयला एवं खान मंत्री प्रहलाद जोशी करेंगे। और इस नेशनल कॉन्क्लेव में खनिज नीलामी प्रक्रिया को सफलता से क्रियान्वित करने के लिए राज्य सरकार को प्रोत्साहन दिया जा रहा है, पुरस्कृत किया जा रहा है। चलिए अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये 12 जुलाई 2022 को नई दिल्ली के डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर में छठे नेशनल कॉन्क्लेव में मध्य प्रदेश को दो श्रेणी में प्रथम और द्वितीय पुरस्कार से नवाजा गया है। और प्रदेश के खनिज साधन एवं श्रम मंत्री बृजेंद्र प्रताप सिंह पुरस्कार ग्रहण किए हैं। जो पिछली खबर है ना, उसी से जुड़ी हुई खबर है। और केंद्र सरकार द्वारा पुरस्कृत किए गए दो श्रेणियां निर्धारित की गई हैं और जिनमें मध्य प्रदेश को उत्खनन, नीलामी, खानों के संचालन में पहल करने और सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों की श्रेणी में तीन करोड़ रुपए के प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और वहीं उत्खनन, नीलामी, खदानों के संचालन में पहल करने और इसमें सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों की श्रेणी में दो करोड़ रुपए के दूसरे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया मध्य प्रदेश को। और मध्य प्रदेश को खदानों की सफल नीलामी के लिए दो करोड़ रुपए प्रोत्साहन पुरस्कार के रूप में मिले हैं। और मध्य प्रदेश के खनिज साधन एवं श्रम मंत्री बृजेंद्र प्रताप सिंह ने कहा है कि देश में मध्य प्रदेश ऐसा पहला राज्य है जिसे सात करोड़ रुपए की राशि प्रोत्साहन यानी कि पुरस्कार के रूप में मिली है। कितना? सात करोड़ की।
अगली खबर है आपकी, हाल ही में मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी ने प्रदेश में पहली बार अपने ट्रांसमिशन नेटवर्क के विस्तार में पाइप पाइल फाउंडेशन पर फाउंडेशन पर अति उच्च दाब टावरों में से विद्युत आपूर्ति की है। और लगभग आप देखिए 31 करोड़ रुपए की लागत से कंपनी ने 132 केवी Budhni Mohasa Wai D C D D S double circuit double stringing light के 5 किलोमीटर लंबाई के बीच में चार टावरों के निर्माण में तकनीक का सफलतापूर्वक उपयोग किया है। ये टावर मोहासा ग्राम के पास से गुजरने वाली तवा नदी में निर्मित किए गए हैं। कुल 9 किलोमीटर की ये लाइन लाइन हाल में ही ऊर्जीकृत की गई है और कंपनी के सामने पूर्व में भी नदी, तालाब, नाले आदि क्रॉस करवाकर अति उच्च दाब लाइनों का निर्माण हमेशा से चुनौतीपूर्ण रहा है और प्रयाग नदी के दोनों छोर पर लंबे स्पान के साथ इनका निर्माण किया जाता था और इसके इसके निर्माण के साथ साथ रख रखाव में भी दिक्कत आती थी और इस नई तकनीक को अपनाने से अब नदी के अंदर ही पाइप फाउंडेशन बनाकर इस टावर्स का निर्माण किया गया है। और कंपनी की योजना एवं रूपांकन संकाय के मुख्य अभियंता इंजीनियर इंजीनियर संजय कुल श्रेष्ठ ने बताया कि कंपनी द्वारा पहली बार उपयोग में लाई जा रही यह तकनीक ट्रांसमिशन लाइन निर्माण के लिए मील का पत्थर साबित होगी और इसके लिए कंपनी ने विशेष डिजाइन के फाउंडेशन तैयार करवाए हैं। और यह तकनीक जलमग्न और असमान भौगोलिक परिस्थिति वाले क्षेत्र में निर्माण कार्य को काफी लचीलापन प्रदान करती है और जिससे लाइनों के निर्माण में आवश्यकता अनुसार परिवर्तन और बाद में रखरखाव में आसानी रहती है। नई नई खोजें होती रहती हैं। तेरह जुलाई 2022 की घटना है। मध्य प्रदेश के उज्जैन का माधव विज्ञान महाविद्यालय प्रदेश में national assessment assessment and accreditation council में उच्चतम ग्रेड ए प्लस प्लस अंक प्राप्त करने वाला देश का पहला शासकीय महाविद्यालय बन गया है, उज्जैन का माधव विज्ञान महाविद्यालय। और उज्जैन में आप सभी जानते हैं कुंभ का मेला भी लगता है और क्षिप्रा नदी के किनारे है ना, शिप्रा नदी के किनारे। और आपको मालूम होना चाहिए एक और बात, क्या बात, कि महाकालेश्वर का मंदिर भी आप लोग जाते हैं घूमने। पूरे देश में मात्र 28 महाविद्यालय श्रेणी में है और इसमें माधव विज्ञान महाविद्यालय एकमात्र शासकीय महाविद्यालय है, शेष सभी निजी महाविद्यालय हैं। माधव विज्ञान महाविद्यालय को अंठावन सी जी पी ए प्राप्त हुआ है, जो अब तक प्रदेश में किसी भी शासकीय महाविद्यालय को प्राप्त हुए अंकों में उच्चतम है। और प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने बताया कि नैक द्वारा पूर्व में महाविद्यालय की ग्रेडिंग गलत की गई थी और नैक द्वारा महाविद्यालय की पीएचडी होल्डर प्रोफेसर्स और गेस्ट फैकल्टी की गिनती गलत की गई थी। महाविद्यालय द्वारा अपील की गई, जिसके परीक्षण के बाद महाविद्यालय को नैक द्वारा ए प्लस प्लस ग्रेड प्रदान ग्रेड प्रदान किया गया है। और सरकारी स्कूलों की, सरकारी महाविद्यालयों की हालत आप सभी जानते हैं। अगर कोई अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है तो जरूर आप देखिए उस सरकारी के स्कूल के, उस सरकार के को की सराहना करनी चाहिए हमें। अगली खबर 14 जुलाई 2022 को की है।
2022 को प्रमुख सचिव पर्यटन और प्रबंध संचालक टूरिज्म बोर्ड से शिव शिखर शुक्ला ने बताया कि स्कूली विद्यार्थियों को प्रदेश के पर्यटन से परिचित कराने एवं पर्यटन के माध्यम से सीखने की प्रक्रिया को विकसित करने के उद्देश्य से मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड द्वारा मध्य प्रदेश पर्यटन क्विज प्रतियोगिता 2022 आयोजित की जा रही है। और यह प्रतियोगिता मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड द्वारा स्कूल शिक्षा पर्यटन विकास निगम, जिला प्रशासन और जिला पुरातत्व पर्यटन और संस्कृति परिषद के सहयोग से आयोजित की जा रही है। और इस प्रतियोगिता से विद्यार्थी प्रदेश के समृद्धशाली इतिहास परंपराओं, ऐतिहासिक धरोहर, सांस्कृतिक रंगों, स्थानीय कला, प्राकृतिक समृद्धि, महापुरुषों और पर्यटन महत्व की संभावनाओं आदि से परिचित होगी। और प्रतियोगिता में बच्चों में पर्यटन के लिए मध्य प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों के प्रति आकर्षण के साथ पर्यटन संबंधी जानकारी बढ़ेगी। और प्रतियोगिता में शासकीय, अशासकीय, सीबीएसई और केंद्रीय विद्यालय की कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के अध्ययनरत विद्यार्थी इसमें भाग लेंगे। और प्रतियोगिता की विजेता और उप विजेता टीमों को पर्यटन निगम के होटल्स के टूर पैकेज सहित प्रमाण पत्र और मेडल दिए जाएंगे। पर्यटन बोर्ड द्वारा 2016 से कोविड काल को छोड़कर प्रतिवर्ष यह प्रतियोगिता आयोजित की जाती है। 2016 से शुरू हुई थी। और पर्यटन क्विज प्रतियोगिता दो स्तर पर होगी। पहले चरण में जिला स्तरीय प्रतियोगिता 24 अगस्त को होगी और जिला स्तरीय प्रतियोगिता में भाग लेने वाली तीन सदस्यीय टीम का चयन प्रतियोगिता से संबंधित विद्यालय के प्राचार्य विद्या, विद्यालय स्तर पर करेंगे। हर जिले की प्रथम टीम, तीन विजेता टीम को दो, आप देखेंगे दो रात और तीन दिन तथा तीन उप विजेता टीमों को एक रात और दो दिन पर्यटन विकास निगम के होटल में निःशुल्क ठहरने का कूपन दिया जाएगा। और इसमें आप देखेंगे पर्यटन स्थल तक आने जाने, भोजन, स्थानीय भ्रमण आदि का व्यय शामिल होगा। और जिला स्तर पर पहले स्थान पर आई टीम दूसरे चरण में राज्य स्तर पर प्रतियोगिता में भाग लेगी इसमें। और आप लोग देखेंगे कि जिला स्तरीय प्रतियोगिता दो चरण में होगी। पहले चरण में लिखित प्रश्नोत्तरी और दूसरे चरण में ऑडियो विजुअल प्रश्न शामिल होंगे। और लिखित प्रश्नोत्तरी में सर्वाधिक अंक प्राप्त करने वाली छह टीमों टीमों को ऑडियो विजुअल चरण में प्रवेश किया दिया जाएगा। और दोनों चरण में प्रवेश के पर्यटन एवं पर्यटन से संबंधित परिच्छेद, कला संवर्धन, अध्यात्म, ऐतिहासिक धरोहर, प्राकृतिक सांस्कृतिक परिवेश एवं प्रदेश में फिल्मांकित फिल्म आदि से संबंधित प्रश्न होंगे। आजादी का अमृत महोत्सव में मध्य प्रदेश के स्वतंत्रता संग्राम से जुड़े स्थलों और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी से संबंधित प्रश्न भी शामिल किए जाएंगे। क्या किए जाएंगे? प्रश्न भी शामिल किए जाएंगे। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। ये 15 जुलाई 2022 की घटना है। इस दिन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। और मंत्रिपरिषद की बैठक में निर्णय लिया गया है कि राज्य हीमो गिलो हीमोग्लोबिनोपैथी मिशन योजना की स्वीकृति और निरंतरता प्रदान की जाए। योजना से सिकल सेल रोगियों की रुग्णता और मृत्यु दर को कम करने तथा हीमोग्लोबिनोपैथी के प्रसार को रोकने के लिए genetic counselling, sickle cell anaemia, thalassaemia और अन्य हीमोग्लोबिनोपैथी विकास हेतु समुदाय स्तर पर स्क्रीनिंग कर बीमारी की पहचान कर आवश्यक प्रबंधन प्रबंधन सुनिश्चित किया जाएगा। और याद रहे, प्रदेश में हीमोग्लोबिनोपैथी मिशन का गठन जून 2021 में किया गया था। इस योजना का विस्तार प्रदेश के सभी नवासी जनजातीय विकास खंडों में किया जाएगा। यह योजना वर्ष 2022-23 और 23-24 में क्रियान्वित होगी। मंत्रिपरिषद ने चिकित्सा महाविद्यालय भोपाल में जीसी पीजी सीट वृद्धि के लिए 116 करोड़ 90 लाख रुपए की प्रशासकीय स्वीकृति प्रदान की है। और चिकित्सा महाविद्यालय भोपाल के विभिन्न विभाग में चिकित्सा क्षेत्र के स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम के लिए कुल 134 पीजी सीट्स की वृद्धि होगी। और मंत्रिपरिषद ने आप देखें भारत ओमान रिफाइनरी लिमिटेड द्वारा उत्पादित नेफ्था के उपयोग से एमओयू के अनुसार first right of refuse refusal के अधीन 19 नवंबर 2020 से पांच वर्षों तक नेफ्था के उपयोग और ट्रेडिंग की सहमति प्रदान की है। और मंत्रिपरिषद द्वारा सतना जिले की दौरी सागर मध्यम सिंचाई परियोजना लागत राशि 227 करोड़ छप्पन लाख रुपए सिंचाई क्षेत्र 7200 हेक्टेयर की प्रशासकीय स्वीकृति प्रदान की गई है। और परियोजना से सतना जिले की मझगावा तहसील के 15 गांव गांव के सात सौ सात हजार दो सौ हेक्टेयर रकबे में भूमिगत पाइपलाइन द्वारा प्रेशराइज्ड पद्धति से रबी सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी और मंदाकिनी नदी के सतत प्रवाह के लिए आवश्यक जल उपलब्ध होगा इससे, ये भी आप देखेंगे। अगली खबर आप देखेंगे, 15 जुलाई 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक में मंत्रिपरिषद ने औद्योगिक नीति निवेश प्रोत्साहन विभाग के अधीन विकसित विकास विकासाधीन एवं अविकसित भूमि के उचित एवं कुशल प्रबंधन के लिए नवीन मध्य प्रदेश राज्य औद्योगिक भूमि एवं भवन प्रबंधन नियम 2019 संशोधित करने का निर्णय लिया है। और इसमें आप देखें कंडिका बारह दो सा में औद्योगिक क्षेत्रों में भूमि भवन का आवंटन पारदर्शी एवं निष्पक्ष रूप से होने के साथ ही राजस्व में बढ़ोतरी हो, इसके लिए प्रथम आओ प्रथम पाओ के स्थान पर ई बिडिंग प्रक्रिया का प्रावधान किया गया है। और आप देखें इसमें आप देखेंगे कंडिका बारह दो दा, कंडिका तेरह दो, कंडिका तेरह तीन और कंडिका तेरह आ में मध्य प्रदेश लोक सेवा गारंटी अधिनियम में अधिसूचित सेवा के अनुसार आशय पत्र आवंटन आदेश, पट्टा अभिलेख निष्पादन और अधिपत्र आदि की समय सीमा में संशोधन किया गया है। और कंडिका तीन आप देखेंगे तीन सात कितने तीन सात चिन्हित औद्योगिक क्षेत्रों में रिक्त भूखंड के लिए किस्तों में भुगतान करने हेतु प्रावधान किया गया है। और कंडिका उन्नीस बा दो हस्तांतरण प्रकरणों में पच्चीस प्रतिशत निवेश राशि के साथ न्यूनतम राशि पचास करोड़ रुपए के विकल्प को शामिल किया गया है एवं प्रस्तावित परियोजना में किए गए निवेश की स्थिति अनुसार पृथक पृथक हस्तांतरण शुल्क का प्रावधान किया गया है।
और इसमें आप देखिए कंडिका 20 को पुनर् पुनरीक्षित करते हुए कंडिका 20 आ और 20 बा किया गया है। और कंडिका 20 आ में कार्यरत इकाइयों की अनुपयोगी भूमि के हस्तांतरण के लिए न्यूनतम क्षेत्रफल को 500 वर्ग मीटर के स्थान पर 1000 वर्ग मीटर एवं कंडिका 20 बा में बंद इकाइयों की अनुपयोगी भूमि के विभाजन हस्तांतरण के लिए प्रावधान किया गया है। कंडिका 24 आ भूखंड का समर्पण किए जाने की स्थिति में प्रत्याजी के साथ विकास शुल्क वापसी संबंधी प्रावधान स्पष्ट करते हुए लघु उद्योग के प्रकरण में छह वर्ष की समयावधि के बाद तथा मध्यम एवं बेहद उद्योग के प्रकरण में सात वर्ष के बाद परंतु नौ वर्ष के पूर्व समर्पण करने और पश्चात भी प्रब्याजी राशि वापस करने का प्रावधान किया गया है। और कंडिका चौंतीस उद्योग अनुषांगिक प्रयोजन के लिए भूमि आवंटन की अधिकारिता संचालक संचालक मंडल को प्रत्यायोजित की गई है। क्या की गई है? प्रत्यायोजित की गई है। अगली खबर आप देखिए, पंद्रह जुलाई 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक में राज्य में मध्य प्रदेश राज्य इलेक्ट्रॉनिक विकास निगम में स्टेट डाटा सेंटर के अंतर्गत एप्लीकेशन डाटा की सुरक्षा के लिए सुरक्षा संचालन केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। और याद रहे, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में Madhya Pradesh state data centre संचालित है। स्टेट डाटा सेंटर में विभिन्न विभागों के संचालित संधारित सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस और एवं उनसे संबंधित संवेदनशील तथा अन्य डाटा की साइबर सुरक्षा के लिए राज्य में एक सुरक्षा संचालन केंद्र का संचालन प्रबंधित सुरक्षा सेवा प्रदाता मॉडल पर संचालित किया जाएगा। और सुरक्षा संचालन संचालन केंद्र विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के अधीन Madhya Pradesh state electronics development corporation limited के अंतर्गत मध्य प्रदेश स्टेट डाटा सेंटर ने में राज्य computer security incident response operation system CSIRT को प्रत्यक्ष रूप से सहयोग प्रदान करेगा। और सुरक्षा संचालन केंद्र नेटवर्क ऑपरेशन केंद्र के समान ही आईटी ऑपरेशन टीम की एक इकाई है जो नेटवर्क ऑपरेशन केंद्र से सहयोग कर क्रियान्वित कर रहती है। और सुरक्षा संचालन केंद्र के सदस्य सूचना प्रौद्योगिकी के विभिन्न आईटी सुरक्षा तंत्र अधोसंरचना उसके ऑपरेशन के कार्य निष्पादित करे, करते हैं। और नेटवर्क ऑपरेशन केंद्र के साथ एसओसी द्वारा भी इंफ्रा टीम के आदेशों का दिन दिनादिन पालन करते हुए आईटी सुरक्षा के विभिन्न लक्ष्यों की पूर्ति करेगा। और मध्य प्रदेश में स्टेट डाटा सेंटर में एप्लीकेशंस एवं एप्लीकेशन होस्ट संबंधी गंभीर जोखिम से बचने में सुरक्षा संचालन हेतु केंद्र सहायक के रूप में, सहायक के रूप में काम करेगा। क्या करेगा? कार्य करेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। अगली खबर 15 जुलाई 2022 की है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक में मंत्रिपरिषद द्वारा खनिज साधन विभाग के अंतर्गत मध्य प्रदेश जिला खनिज प्रतिष्ठान नियम 2016 में प्रस्तावित संशोधन के संबंध में अनुमोदन प्रदान किया गया है।
और इसमें आप देखेंगे जिला खनिज प्रतिष्ठान बोर्ड एवं कार्यकारी समिति के अध्यक्ष के रूप में जिला कलेक्टर को रखा जाएगा। बोर्ड एवं कार्यकारी समिति में सदस्य के रूप में लोकसभा तथा मध्य प्रदेश विधानसभा के सदस्यों के साथ राज्यसभा के सदस्यों को भी शामिल किया जाएगा। और मध्य प्रदेश जिला खनिज प्रतिष्ठान नियम 2016 में वर्तमान में जिला खनिज प्रतिष्ठान में जमा राशि का नियम तेरह दो डा अनुसार राज्य खनिज निधि में अंतरित करने का प्रावधान है। और भारत सरकार के निर्देशानुसार राज्य खनिज निधि का प्रावधान समाप्त किया जा रहा है। और पूर्व में जिला खनिज प्रतिष्ठान अंतर्गत राज्य खनिज निधि में जमा राशि का उपयोग किए जाने के लिए नियमों में प्रावधान किया गया है। और उपरोक्त के अतिरिक्त अन्य तकनीकी सुधार मध्य प्रदेश जिला खनिज प्रतिष्ठान नियम 2016 में किए गए हैं। प्रतिष्ठान के उद्देश्य अनुसार खनन प्रभावित क्षेत्रों में विविध विकासात्मक एवं कल्याणकारी योजनाओं को लागू करने के साथ स्थानीय लोगों को रोजगार के अवसर सृजित हो सकेंगे। क्या हो सकेंगे? सृजित हो सकेंगे। आगे आप देखेंगे 15 जुलाई 2022 की ही घटना है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक में मंत्रिपरिषद द्वारा मध्य प्रदेश गौण खनिज नियम उन्नीस सौ छियानवे में संशोधन के संबंध में अनुमोदन प्रदान किया गया है। और वर्तमान में नियम, नियमों में ई निविदा से उत्खनन पट्टा प्रदान करने की प्रक्रिया निर्धारित है। अब ई निविदा से उत, उत्खनी पट्टा एवं समेकित अनुज्ञप्ति पृथक पृथक आवंटित करने का नियम में संशोधन किया गया है। और निजी भूमि में वर्तमान नियम में अनुसूची पांच के उत्खनन पट्टा भूमि स्वामी अथवा उसके सहमति धारक को आवंटित करने का प्रावधान है। और वर्तमान प्रावधान में उत्खनन पट्टा ग्रांट करने से पूर्व भूमि स्वामी को पूर्वेक्षण अनुज्ञप्ति का कार्य करना भी अनिवार्य किया गया है। और आप देखिए वर्तमान निर्धारित प्रक्रिया समेकित अनुज्ञप्ति ही है, इसलिए नियमों में निजी भूमि पर उत्खनन पट्टा प्रदान करने के शब्द के स्थान पर समेकित अनुज्ञप्ति का शब्द समाविष्ट किया जाना प्रावधानित किया गया है। और वर्तमान नियमों में शासकीय विभाग की अनुमति से सरकारी तालाब एवं अन्य संरचनाओं तथा ग्राम पंचायतों की अनुमति से उसके द्वारा निर्मित संधारित तालाब एवं अन्य संरचनाओं से निकलने वाली कीचड़ गाद पर स्वयं के कार्यों के उपयोग के लिए रॉयल्टी एवं परिवहन अनुज्ञा की आवश्यकता नहीं है। अब निकलने वाली कीचड़ गाद के साथ मिट्टी पर भी रॉयल्टी एवं परिवहन अनुज्ञा की आवश्यकता नहीं होगी। वर्तमान नियमों में उत्खनन पट्टा के लिए वर्ष के प्रथम माह की 20 तारीख तक देय अग्रिम मित कर राशि एक मुश्त जमा करने का प्रावधान है। अब यह राशि अग्रिम दो किस्तों में पट्टाधारियों से जमा कराने, कराए जाने का प्रावधान किए गए हैं इसमें। और आप देखेंगे कि अनुसूची एक, अनुसूची दो, अनुसूची पांच में विनिर्दिष्ट खनिजों की शोध, अनिवार्य भाटक, स्वामित्व भूतल भाटक, जिला खनिज प्रतिष्ठान की राशि, अन्य देय राशि के विलंब भुगतान पर 12% प्रतिवर्ष ब्याज का भुगतान किया जा सकेगा। और उपरोक्त के अतिरिक्त अन्य तकनीकी सुधार मध्य प्रदेश गौण खनिज नियम उन्नीस सौ छियानवे में किए गए हैं और जिससे प्रदेश में खदानों के आवंटन में गति लाने, प्रदेश में निवेश को बढ़ावा देने तथा खनिज राजस्व में वृद्धि के साथ रोजगार सृजन के अवसर उत्पन्न हो सकेंगे। क्या हो सकेंगे? आवास, क्या रोजगार सृजन अवसर उत्पन्न होंगे, रोजगार उत्पन्न होंगे। आगे चलते हैं हम लोग।
अगली खबर की तरफ, ये 20 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी भोपाल के प्रबंध संचालक गणेश शंकर मिश्रा ने बताया कि केंद्रीय विद्युत मंत्रालय के निर्देशानुसार कंपनी कार्य क्षेत्र के भोपाल, नर्मदापुरम, ग्वालियर, चंबल संभाग के 16 जिलों में 25 से 30 जुलाई 2022 के मध्य आजादी के अमृत महोत्सव में उज्जवल भारत उज्जवल भविष्य ऊर्जा उन दो हज़ार सैंतालीस समारोह आयोजित किए जाएंगे। और इसमें प्रबंध संचालक गणेश ने कहा है कि कंपनी कार्य क्षेत्र के भोपाल संभाग के अंतर्गत भोपाल जिले में तरावली कला, भैंसाखेड़ी, विदिशा जिले में कुरवाई एवं गंजबासौदा शहर, रायसेन जिले में रायसेन एवं सिलवानी शहर, सीहोर जिले में सीहोर एवं बुदनी शहर, राजगढ़ जिले में मंगल भवन मंगल भवन एवं पंचायत भवन में समारोह आयोजित किए जाएंगे। और ग्वालियर संभाग के अंतर्गत ग्वालियर जिले में ग्वालियर एवं बिलहाटी, दतिया जिले में सेवड़ा एवं दतिया शहर, अशोकनगर जिले में अशोकनगर शहर एवं मुंगावली गांव, गुना जिले में गुना शहर एवं म्याना टाउन तथा शिवपुरी जिले में शिवपुरी शहर और करेरा में समारोह होंगे। और आप देखिए नर्मदापुरम संभाग के अंतर्गत नर्मदापुरम जिले में इटारसी एवं पचमढ़ी शहर, हरदा जिले में हरदा एवं टिमरनी शहर और तथा बैतूल जिले में नांदू गांव तहसील घोड़ा डोंगरी और एवं आमधाना गांव तहसील भीमपुर में समारोह आयोजित किए जाएंगे। चंबल संभाग के अंतर्गत श्योपुर जिले में श्योपुर एवं विजयपुर शहर, मुरैना जिले में आप देखिए मुरैना टाउन हॉल और पंचायत सभागार रजौदा एवं भिंड जिले में मेहराव महगांव शहर एवं फूफ में समारोह होंगे। और याद रहे उज्जवल भारत उज्जवल भविष्य ऊर्जा दो हज़ार सैंतालीस समारोह भारत सरकार के विद्युत मंत्रालय द्वारा सेंट्रल पावर सेक्टर एंटरप्राइजेज के साथ समन्वय कर ऊर्जा एवं नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र की उपलब्धियों, योजनाओं आदि के प्रदर्शन, बैनर, पोस्टर, ऑडियो विजुअल, नुक्कड़ नाटक आदि जिला प्रशासन के माध्यम से समारोह में प्रदर्शित किए जाएंगे। क्या किए जाएंगे? प्रदर्शित किए जाएंगे। अगली खबर है, आप देखें 20 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय और मत्स्य पशुपालन डेयरी मंत्रालय द्वारा 23 जुलाई को संयुक्त रूप से भोपाल से देश में ए हेल्प प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया है। ए हेल्प प्रशिक्षण कार्यक्रम, यह कार्यक्रम प्रशासन अकादमी की स्वर्ण जयंती सभागार में होगा। इसमें प्रतीक चिन्ह का भी लोकार्पण किया जाएगा। कार्यक्रम में राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन में पंजीकृत एवं स्व सहायता समूहों की ऐसी महिला सदस्य हैं जो पशु सखी के रूप में विभिन्न पशुपालन गतिविधियों में सहयोग दे दे रही हैं को a help accredited agent for health and extension of livestock production के रूप में प्रशिक्षित किया जाएगा। ए हेल्प समुदाय आधारित महिला कार्यकर्ता हैं जो पशु चिकित्सकों को स्थानीय विभागीय कार्यों में सहयोग देने के साथ पशुपालकों को उद्यमिता विभाग के लिए विकास के लिए ऋण लेने, आवेदन भरने, पशुओं के काम कान की टैगिंग को चिन्हित कर इन इनाप पोर्टल पर दर्ज कराने और पशुधन बीमा आदि कार्यों में सहायता करेगी। और विभिन्न योजना के क्रियान्वयन में सहयोग और निचले स्तर पर तक पशुपालकों को जानकारी उपलब्ध कराने में ए हेल्प की सहायता ली जा सकेगी और इससे ए हेल्प को आय का साधन भी उपलब्ध हो सकेगा। क्या हो सकेगा? उपलब्ध हो सकेगा।
अगली खबर है आपकी 21 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश के लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग ने जल जीवन मिशन में ग्यारह हजार सौ करोड़ बहत्तर लाख रुपए की पुनरीक्षित 25 समूह जल प्रदाय योजनाओं को मंजूरी दी है। क्या की है? मंजूरी दी है। और मध्य प्रदेश जल निगम इन जल प्रदाय योजनाओं के निर्माण का कार्य प्रारंभ कर रहा है और इन योजनाओं से भोपाल, उज्जैन, जबलपुर, इंदौर, नर्मदापुरम, सागर, ग्वालियर संभाग की 18 जिलों को की ग्रामीण आबादी को हर घर जल, हर घर जल, नल कनेक्शन से जल उपलब्ध करवाने की व्यवस्था की जाएगी। और मिशन की जल प्रदाय योजनाओं से आप देखें छह हजार दो सौ इकसठ ग्रामों के नौ लाख चौंतीस हजार से अधिक परिवारों को पेयजल की सुविधा मुहैया होगी। और ये योजनाएं भोपाल, विदिशा, रायसेन, उज्जैन, मंदसौर, नीमच, रतलाम, छिंदवाड़ा, मंडला, खरगोन, खंडवा, बैतूल, सागर, दमोह, टीकमगढ़, छतरपुर, दतिया, शिवपुरी जिले की इकहत्तर लाख से अधिक ग्रामीण आबादी की पेयजल की जरूरत को पूरा करेंगी। और आप देखेंगे उल्लेखनीय उल्लेखनीय है कि प्रदेश में जल जीवन मिशन में हो रहे कार्यों से अब तक इक्यावन लाख पंद्रह हजार से अधिक ग्रामीण परिवारों को उनके घर पर नल से जल उपलब्ध करवाया जा चुका है। और करीब आप देखें करीब पंद्रह हजार तीन, तीन सौ गांव ऐसे हैं जिनमें प्रत्येक, जिनमें प्रत्येक परिवार तक नल से जल की सुविधा दी जा चुकी है। और आप देखिए मिशन में प्रत्येक प्रदेश की ग्रामीण आबादी को उनके घर पर ही नल कनेक्शन से जल उपलब्ध करवाने के लिए जल प्रदाय योजनाओं के कार्य बेहद स्तर पर चल रहे हैं। और इनमें आप देखिए आठ हजार से अधिक अधिक गांवों में सत्तर से नब्बे प्रतिशत और सोलह हजार तीन सौ गांवों के कार्य सत्तर प्रतिशत तक पूर्णता की हो रहे हैं। और इसी माह से आप देखेंगे छह हजार से अधिक गांवों की पेयजल व्यवस्था के कार्य प्रारंभ किए जा रहे हैं। ये भी आपको देखना चाहिए। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 21 जुलाई 2022 की घटना है। इस दिन नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन बेरी द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 में 17 प्रमुख राज्यों की श्रेणी में मध्य प्रदेश को तेरहवां स्थान मिला है। और नीति आयोग तीसरे इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को उनके प्रदर्शन की प्रभावी तुलना करने के लिए 17 प्रमुख राज्यों, 17 पूर्व, 10 पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्यों तथा 9 केंद्र शासित प्रदेशों व शहर राज्यों की श्रेणी में वर्गीकृत किया गया था। और 17 प्रमुख राज्यों की श्रेणी में कर्नाटक जीरो एक अंक के साथ टॉप पर है, यानी कि शीर्ष स्थान पर है, जबकि तेलंगाना सत्रह दशमलव छियासठ अंकों के साथ दूसरे और हरियाणा सोलह दशमलव ये आप देखेंगे पैंतीस अंकों के साथ तीसरे स्थान पर है। वहीं छत्तीसगढ़ दस दशमलव संतानवे अंकों के साथ सत्रहवें अंतिम स्थान पर है। और सत्रह प्रमुख राज्यों की श्रेणी में मध्य प्रदेश चौहत्तर अंकों के साथ तेरहवें स्थान पर है। और पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्यों की श्रेणी में आप देखिए मणिपुर सैंतीस अंकों के साथ शीर्ष स्थान पर है। और इस श्रेणी में उत्तराखंड सत्रह दशमलव सड़सठ अंक दूसरे स्थान पर, जबकि नागालैंड ग्यारह दशमलव जीरो जीरो अंक के सबसे निचले पायदान पर है। केंद्र शासित प्रदेशों व शहर राज्य श्रेणी में चंडीगढ़ सत्ताईस दशमलव अट्ठासी अंकों के साथ टॉप पर है, शीर्ष स्थान पर। और इस श्रेणी में दिल्ली सत्ताईस दशमलव जीरो जीरो अंक दूसरे स्थान पर, जबकि लद्दाख पांच दशमलव इक्यानवे अंक सबसे निचले पायदान पर देखने को मिलेगा। और याद रहे, नीति आयोग और प्रतिस्पर्धात्मकता संस्थान द्वारा तैयार तैयार इंडिया इनोवेशन इंडेक्स देश के इनोवेशन इकोसिस्टम के मूल्यांकन और विकास का एक माध्यम है। यह राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को उनके नवाचार प्रदर्शन के क्रम में रखता है ताकि उनके बीच स्वस्थ प्रतिस्पर्धा बनी रहे। और इस इनोवेशन इंडेक्स को ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स की तर्ज पर तैयार किया गया है और पिछले संस्करणों में छत्तीस संकेतकों के आधार पर विश्लेषण किया गया था, लेकिन इस बार छियासठ संकेतकों का इस्तेमाल किया गया। पहले दूसरे इनोवेशन इंडेक्स क्रमशः अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस और जनवरी दो हज़ार इक्कीस में जारी किए गए थे। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये बाईस जुलाई दो हज़ार बाईस की घटना है। नई दिल्ली के नेशनल मीडिया सेंटर में अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दो हज़ार बीस की घोषणा की गई है और इसमें मध्य प्रदेश को मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड दिया गया है। किसे? मध्य प्रदेश को। दो हज़ार सत्रह के बाद दूसरी बार मध्य प्रदेश को इस अवार्ड से नवाजा गया है और नेशनल फिल्म अवार्ड की इस कैटेगरी में तेरह राज्यों से सहभागिता की थी। और इसके अलावा उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड को most film friendly state Spencer Mason का अवार्ड दिया गया है। और एक अन्य उपलब्धि में नॉन फीचर फिल्म कैटेगरी में वेस्ट एथेनोग्राफिक फिल्म का अवार्ड राजेंद्र जांगले द्वारा निर्देशित फिल्म मांडल के बोल को दिया गया है और इस फिल्म को मध्य प्रदेश ट्राइबल म्यूजियम द्वारा बनाया गया है। यह फिल्म बैगा जनजातीय जीवन और उनके ग्रामीण परिवेश को प्रदर्शित करती है। और याद रहे, फिल्म मेकर को आकर्षित और आकर्षित और आमंत्रित करने के लिए प्रदेश में फिल्म पर्यटन नीति दो हज़ार बीस के अनुसार फिल्म फिल्मांकन अनुमति के लिए सिंगल विंडो सिस्टम की सुविधा के साथ विभिन्न प्रकार के अनुदान और छूट दी जाती है। और अंतर्राष्ट्रीय फिल्म, टीवी सीरियल और वेब सीरीज के लिए अधिकतम दस करोड़ रुपए, राष्ट्रीय फीचर फिल्म के लिए पच्चीस अथवा दो करोड़ रुपए और टीवी सीरियल एवं वेब सीरीज के लिए पच्चीस या एक करोड़ रुपए तक के वित्तीय अनुदान का प्रावधान है। और साथ ही डॉक्यूमेंट्री के लिए अधिकतम चालीस लाख चालीस लाख रुपए का वित्तीय अनुदान दिया जाएगा। और राज्य के स्थानीय कलाकारों को फिल्म मेकिंग में लेने के लिए अतिरिक्त पच्चीस लाख रुपए तक के वित्तीय अनुदान का प्रावधान है। फिल्म इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पर तीस परसेंट तक के वित्तीय अनुदान के साथ फिल्म क्रू के लिए पर्यटन विभाग के होटल और रिसोर्ट में ठहरने पर चालीस परसेंट की छूट प्रदान की जाती है। और राज्यों में फिल्म उद्योग के लिए विकास के लिए फिल्मी सिटी, फिल्म स्टूडियो, कौशल विकास केंद्र आदि स्थापित करने हेतु निजी निवेशकों के लिए आरक्षित भूमि उपलब्ध है। और साथ ही स्थानीय कलाकारों की कौशल वृद्धि के लिए प्रदेश में विभिन्न कार्यशाला आयोजित की जाती है। और इन सभी प्रयासों के चलते प्रदेश में दो सौ पचास से ज़्यादा फिल्म, वेब सीरीज, सीरियल आदि की शूटिंग हो चुकी है। तो ये भी आप लोगों को पुरस्कार भी याद रखना चाहिए।
अगली खबर की तरफ चलते हैं। 22 जुलाई 2022 की घटना है और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि जी जल जल जीवन मिशन से हर घर में नल से शुद्ध पेयजल पहुंचाने की अभूतपूर्व और गौरवपूर्ण उपलब्धि प्राप्त करने के लिए बुरहानपुर जिला देश का पहला हर घर जल सर्टिफाइड जिला बन गया है। और मंत्री ने कहा है कि मुख्यमंत्री ने क्या कहा है, जल जीवन मिशन में अब तक प्रदेश के इक्यावन लाख पंद्रह हजार से अधिक ग्रामीण परिवारों को नल से जल उपलब्ध कराया जा रहा है। और बुरहानपुर जिले के समस्त दो सौ चौवन ग्रामों में गांव में हर घर जल योजना से पानी पहुंचाया जा रहा है और ये गांव हर घर जल प्रमाणित हुए हैं। और याद रहे 2019 में लॉन्च किया गया जल जीवन मिशन वर्ष 2024 तक कार्यात्मक घरेलू नल कनेक्शन के माध्यम से प्रत्येक ग्रामीण परिवारों को प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 55 लीटर पानी की आपूर्ति की परिकल्पना करता है। और जल शक्ति मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले इस मिशन का उद्देश्य जल को आंदोलन के रूप में विकसित करना है ताकि इसे लोगों की प्राथमिकता बनाया जा सके। और वित्तीय वर्ष 2021-22 के केंद्रीय बजट में सतत विकास लक्ष्य 6 के अनुसार सभी शहरों में कार्यात्मक नल के माध्यम से घरों में पानी की आपूर्ति सार्वभौमिक कवरेज प्रदान करने हेतु केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के तहत जल जीवन मिशन शहरी योजना की घोषणा की गई है। और जो सतत विकास लक्ष्य है ना आपके सत्रह, इन्हें जरूर आप लोग याद रख लीजिएगा। ये आपको प्रीलिम्स में परीक्षा में काफी फायदा पहुंचाते हैं। निबंध लिख रहे होते हैं आप लोग तब भी इनका उपयोग कर सकते हैं आप लोग वहां। चलिए अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखेंगे कि 22 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग कंपनी के श्री सिंगाजी ताप विद्युत गृह खंडवा की विद्युत गृह क्रमांक दो को की 660 मेगावाट क्षमता की यूनिट क्रमांक चार से लगातार 100 दिन विद्युत उत्पादन करने का रिकॉर्ड कायम रहा है। और इस दौरान यूनिट का प्लांट लोड फैक्टर छिहत्तर दशमलव तीन फीसदी रहा है। यह यूनिट 28 मार्च 2019 को क्रियाशील हुई है। और याद रहे सिंगाजी ताप विद्युत गृह खंडवा में विद्युत गृह क्रमांक एक, एक में छह सौ छह सौ मेगावाट की दो और विद्युत गृह क्रमांक दो में छह सौ साठ छह सौ साठ मेगावाट की दो यूनिटें विद्यमान है। और मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग कंपनी के ताप विद्युत गृहों द्वारा चालू वित्तीय वर्ष में लगातार निर्बाध विद्युत उत्पादन की कीर्तिमान बनाए जा रहे हैं। और श्री सिंगाजी ताप विद्युत गृह की 600 मेगावाट क्षमता की यूनिट क्रमांक एक से 233 दिन लगातार निर्बाध विद्युत उत्पादन का रिकॉर्ड बनाया गया है। और इसी तरह सतपुड़ा ताप विद्युत गृह सारनी की 250 मेगावाट क्षमता की यूनिट क्रमांक 10 से 110 ने एक सौ छियासी व ग्यारह ने 202 दिन और संजय गांधी ताप विद्युत गृह बीर सिंहपुर की 210 मेगावाट की यूनिट क्रमांक चार ने 130 दिन लगातार निर्बाध विद्युत उत्पादन की रिकॉर्ड बनाए हैं, रिकॉर्ड कायम किए हैं। अगली खबर आप देखेंगे बीस बाईस जुलाई 2022 की है। इस दिन नागर विमानन उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया और नागर विमान राज्य मंत्री जनरल बीके सिंह सेवानिवृत्त ने स्पाइस जेट द्वारा जबलपुर और कोलकाता के बीच सीधी उड़ान का शुभारंभ किया है। कहाँ? जबलपुर से कोलकाता। और इस अवसर पर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा है कि पिछले एक साल में देश में हवाई सेवाओं में व्यापक विस्तार हुआ है। मध्य प्रदेश में जहां जुलाई 2021 में प्रति सप्ताह पाँच सौ चौवन विमानों का आवागमन होता था, वहीं अब आंकड़ा ये 980 हो गया है। जबलपुर उसके आसपास के क्षेत्रों के लोगों को सीधी हवाई कनेक्टिविटी मिलने से यात्रियों के लिए निर्बाध आवागमन की सुविधा होगी और नई सीधी उड़ान से आम लोगों की को यात्रा करने का एक नया विकल्प मिलेगा, जिससे पर्यटन क्षमता को बढ़ावा मिलेगा और दोनों क्षेत्रों की आर्थिक गतिविधियों में तेजी आएगी। उन्होंने ये भी कहा कि जबलपुर जबलपुर पहले ही नौ शहरों बेंगलोर, दिल्ली, बिलासपुर, हैदराबाद, इंदौर, मुंबई, पुणे, चेन्नई में भोपाल से जुड़ जुड़ा था। अब इसे दसवें शहर कोलकाता से जोड़ा जा रहा है। और जबलपुर में आप देखेंगे कि विमानों का आवागमन बढ़कर एक सौ बयासी हो गया। ग्वालियर जुलाई ग्वालियर जुलाई 2021 में छप्पन विमानों के आवागमन के साथ चार शहरों से जुड़ा था। अब यह आंकड़ा बढ़ाकर बढ़कर एक सौ हो गया है। और इसी तरह इंदौर में 308 विमानों का आवागमन हो रहा है और जो बढ़कर हो रहा था, जो अब बढ़कर चार सौ अड़सठ हो गया है। अब यह 20 शहरों से जुड़ा है। राज्य की राजधानी भोपाल, जिसका जुलाई 2021 में पांच शहरों के साथ हवाई संपर्क था, अब तेरह शहरों से जुड़ गया है। इससे 226 विमानों का आवागमन हो रहा है। खजुराहो भी दिल्ली से जुड़ा है। यहाँ से प्रति सप्ताह चार उड़ानें संचालित होती हैं। खजुराहो आप देखते हैं कि मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में पड़ता है ना, उसी की बात हो रही है। आगे आप देखेंगे इसमें क्या देखेंगे, 24 जुलाई 2022 की घटना है। मध्य प्रदेश राज्य लघु वनोपज संघ के प्रबंध संचालक पुष्कर सिंह ने बताया कि प्रदेश में इस साल लक्ष्य के विरुद्ध 110% ज्यादा तेंदूपत्ता संग्रहण किया गया है और इस वर्ष लक्ष्य सोलह लाख उनतीस हजार मानक बोरा था और जिसके विरुद्ध आप देखें अठारह लाख दो हजार मानक बोरा ते, बोरा तेंदूपत्ता का संग्रहण किया गया है। वर्ष 2021 में सोलह लाख सोलह लाख साठ हजार नामक बो, मानक बोरा तेंदूपत्ता का संग्रहण हुआ था। और प्रदेश में लघु राज्य लघु वनोपज संघ द्वारा 80 जिला यूनियन और दस सौ इकहत्तर प्राथमिक वनोपज सहकारी समितियों से तेंदूपत्ता संग्रहण का कार्य करवाया जा रहा है और इससे 35 लाख संग्राहक जुड़े हैं। इनमें से आप देखिए 50% संग्राहक अनुसूचित जनजाति परिवार के हैं और 40% संग्राहक महिलाएं हैं। और प्रदेश में तेंदूपत्ता संग्रहण जनजातीय बहुल क्षेत्रों में आजीविका का बड़ा स्रोत है। तेंदूपत्ता देखते हैं ना, उसी की बात हो रही है। और प्रबंध संचालक ने बताया कि 22 अप्रैल 2022 को हुए वन समितियों और तेंदूपत्ता संग्राहकों के सम्मेलन में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने तेंदू चौहान ने तेंदूपत्ता संग्रहण दर में पाँच सौ रुपए की बढ़ोतरी किए जाने की घोषणा की थी, जिसके फलस्वरूप आप देखिए तीन हजार रुपये प्रति मानक बोरा दर निर्धारित कर कर दी गई और इस वृद्धि से संग्राहकों के पारिश्रमिक में भी वृद्धि हुई है। और इस वर्ष तेंदूपत्ता संग्राहकों को लगभग 540 करोड़ रुपए की राशि पारिश्रमिक के रूप में सीधे उनके खाते में वितरित किया जाना प्रारंभ हो गया है, जो गत वर्ष की तुलना में 100 करोड़ रुपए से ज्यादा है। और तेंदूपत्ता संग, संग्रहण से वर्ष 2020 में 600 करोड़ रुपए और 2021 में आप देखिए 843 करोड़ रुपए का विक्रय मूल्य प्राप्त किया गया था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें, ठीक है। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं हम लोग और इसमें आप देखेंगे कि 23 से 24 जुलाई 2022 तक अमीर अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद की 116वीं जयंती के उपलक्ष्य में राजधानी भोपाल के रविंद्र भवन कन्वे, कन्वेंशन हॉल में पहली यूथ महापंचायत का आयोजन किया गया है। और 23 जुलाई 2022 को प्रदेश मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इस पहली यूथ पंचायत का शुभारंभ किया है। इस पहली यूथ महापंचायत कार्यक्रम में प्रदेश के सभी जिलों के युवाओं ने ऑनलाइन सहभागिता की है और राज्य स्तरीय यूथ महापंचायत में बावन जिलों से चयनित छह छह युवा तथा एनसीसी, राष्ट्रीय सेवा योजना आदि कैडेट और विभिन्न महाविद्यालयों के विद्यार्थी शामिल हुए हैं। और दो दिवसीय यूथ महापंचायत में पर्यावरण, युवा, नेक्स्ट जेन स्टार्टअप्स, मेरा एमपी मेरा गौरव, युवा और सामाजिक विकास, एमपी के युवा चैंपियन तथा युवा और लोकतंत्र विषय पर सत्र आयोजित हुए हैं। क्या हुए हैं? सत्र आयोजित हुए हैं। अगली की अगली खबर तक चलते हैं। 24 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश के लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग ने जल जीवन मिशन में ग्रामीण जल नल जल प्रदाय के लिए चार छह सौ आठ करोड़ पचपन लाख सतासी हजार रुपए की लागत वाली ग्यारह सौ बयालीस ग्रामों के लिए एकल जल प्रदाय योजनाओं की स्वीकृति जारी की है। और जल प्रदाय की इन एकल ग्राम योजनाओं में रेट्रोफिटिंग का कार्य भी शामिल है। इन स्वीकृत जल प्रदाय योजनाओं के कार्यों का लाभ नर्मदापुरम, रायसेन, बैतूल, उज्जैन, शाजापुर, रतलाम, देवास, धार, बड़वानी, ग्वालियर, गुना, दतिया, कटनी, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, डिंडोरी, नरसिंहपुर, उमरिया, अनूपपुर की ग्रामीण आबादी को मिलेगा। और प्रस्तावित जल प्रदाय योजनाओं के कार्य पूर्ण होने पर इन जिलों में निवासरत ग्रामीण परिवारों को उनके घर पर ही नल कनेक्शन से जल मुहैया करवाया जाता है। और इस योजना के तहत प्रदेश के करीब इक्यावन लाख बीस हजार ग्रामीण परिवारों को उनके घर में ही जल की उपलब्धता सुनिश्चित की जा चुकी है। और इसी तरह पाँच हजार तीन सौ बयासी गाँव ऐसे हैं जिन के सभी परिवारों को पेयजल मुहैया करवाया गया है। मिशन में तेईस हजार सात सौ से अधिक ग्रामों की जल प्रदाय योजना का कार्य सत्तर से नब्बे प्रतिशत हो चुका है और सात हजार तीन सौ से अधिक ग्रामों के लिए समूह और एकल जल प्रदाय योजना का कार्य शुरू भी किया जा रहा है। आप देखिए शुद्ध पानी पी सकें, वरना आप देखिए मध्य प्रदेश के कई इलाकों में पानी के लिए पीने शुद्ध पानी भी नहीं मिलता है पीने के लिए। अगली खबर 25 जुलाई 2022 की है। मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी ने 220 केवी सब स्टेशन दमोह में 126 एमवीए क्षमता के स्थान पर विद्युत डिजाइन से तैयार किया गया प्रदेश का पहला 200 एमवीए क्षमता का पावर ट्रांसफार्मर ऊर्जीकृत किया है। और ट्रांसमिशन कंपनी के मुख्य अभियंता प्रोक्योरमेंट जबलपुर इंजीनियर अजय श्रीवास्तव ने बताया कि मध्य प्रदेश में परंपरागत 120 एमवीए या 160 एमवीए के पावर ट्रांसफार्मर लगाए जाते थे। इसके, इनके स्थान पर 200 एमवीए क्षमता का यह पहला पावर ट्रांसफार्मर है।
दमोह में इस ट्रांसफार्मर के स्थापित होने से जिले के हट्टा, तेजगढ़, बटियागढ़ तथा पटेरा के 132 केवी सब स्टेशनों से जुड़े विद्युत उपभोक्ताओं के अलावा सागर, छतरपुर, टीकमगढ़ जिले के सब स्टेशनों को भी फायदा होगा। यहाँ किसी इमरजेंसी में 220 केवी सब स्टेशन दमोह से सप्लाई की जा सकेगी। और याद रहे, दमोह पूर्व में मध्य प्रदेश विद्युत मंडल का प्रमुख लोड सेंटर हुआ करता था। दमोह से सागर, टीकमगढ़, छतरपुर, बीजावर, बीना आदि क्षेत्रों सहित अनेक सीमेंट फैक्ट्रियां और रेलवे को विद्युत आपूर्ति की जाती थी। और दमोह जिले में आप देखें 16 जून उन्नीस सौ सड़सठ को पहला अति उच्च दाब स्टेशन 5 एम वी ए क्षमता वाला क्षमता के साथ प्रारंभ हुआ था। और वर्तमान में दमोह जिले में 220 केवी एक और दो एक सौ बत्तीस केवी के 5 सब स्टेशनों के साथ विद्युत आपूर्ति की जाती है। दमोह में 220 केवी साइड की 360 एम वी ए तथा 120 केवी साइड की 530 एम वी ए की मजबूत ट्रांसफॉर्मेशन क्षमता है, जो जिले के उपभोक्ताओं को उचित गुणवत्ता की निर्बाध विद्युत आपूर्ति करने में सक्षम है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। अगली खबर है आपकी, देखिए हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा बोर्ड भोपाल को बेस्ट एम्प्लॉयर ब्रांड अवार्ड 2022 से पुरस्कृत किया गया है। और स्कूल शिक्षा स्वतंत्र प्रभार और सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री एवं अध्यक्ष मध्य प्रदेश राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा बोर्ड इंदर सिंह परमार को राज्य मुक्त शिक्षा बोर्ड के निदेशक प्रभात राज तिवारी ने सर्टिफिकेट प्रस्तुत कर इस उपलब्धि में से अवगत कराया है। और निदेशक प्रभात राज तिवारी ने बताया कि वर्ल्ड एचआरडी कांग्रेस के director doctor R L Bhatia द्वारा यह अवार्ड इंदौर के मैरियट होटल में दिया गया है। राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा बोर्ड को ज्यूरी द्वारा चुना गया है। बोर्ड ने पिछले वर्षों में नई योजनाओं के उत्कृष्ट क्रियान्वयन, पारदर्शी प्रशासन एवं हितग्राही सेवा में सेवाओं में सबसे उच्च स्थान बनाया है, ऊपर का स्थान। और याद रहे, मध्य प्रदेश राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा बोर्ड ने विगत समय में किए गए नवाचारों से काफी प्रसिद्धि पाई है। शिक्षा बोर्ड को वर्ष 2018 में निगम मंडलों की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ कार्यालय का अवार्ड अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन संस्थान द्वारा दिया गया था। शिक्षा बोर्ड को वर्ष 2022 में आईएसओ आईएसओ प्रमाण पत्र भी प्राप्त हो चुका है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इस स्कूल को भी। अगली खबर है आपकी, 26 जुलाई 2022 को राज्य शासन द्वारा पेंच पेंच राष्ट्रीय रिजर्व के सीमावर्ती वन क्षेत्रों को शामिल करते हुए नवीन कर्माझीरी अभ्यारण्य का गठन किए जाने की अधिसूचना जारी कर दी है। क्या कर दी है? अधिसूचना जारी कर दी है इसमें। और आप देखें, प्रधान मुख्य वन संरक्षक वन प्राणी जसबीर सिंह चौहान ने बताया कि नवगठित कर्माझीरी अभ्यारण्य में सिवनी जिले के दो चार सौ बीस हेक्टेयर वन क्षेत्र को शामिल किया गया है और इसके के गठन से टाइगर रिजर्व के प्रबंधन को मजबूती मिलेगी और शाकाहारी एवं मांसाहारी वन प्राणियों के को अतिरिक्त रहवास स्थल उपलब्ध हो सकेगा। और साथ ही प्रदेश में वन प्राणी बहुल क्षेत्रों को शामिल करते हुए संरक्षित क्षेत्र के रकबे में वृद्धि होगी। और याद रहे, वर्तमान में प्रदेश में 24 अभ्यारण्य हैं और शिवपुरी के करेरा अभ्यारण्य को डिनोटिफाई किया गया है और इस प्रकार कर्माझीरी अभ्यारण्य के गठन के बाद संख्या कुल 24 हो गई है।
और आप देखेंगे कि राज्य शासन ने भारत सरकार से प्राप्त स्वीकृति के बाद एक और महत्वपूर्ण अधिसूचना जारी करते हुए शिवपुरी जिले ने जिले के करेरा में 21 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में बनने वन्यजीव प्राणी अभ्यारण्य को समाप्त कर दिया गया है। और इससे आप देखेंगे कि इस क्षेत्र की जनता की लंबे समय से चली आ रही मांग पूरी हो गई है। और याद रहे, करेरा वन्य प्राणी अभ्यारण्य का गठन 1981 में सोन चिड़िया के चिड़िया के संरक्षण के लिए किया गया है और इसमें केवल राजस्व और निजी भूमि शामिल थी। अभ्यारण्य की अधिसूचना के बाद से अधिसूचना में शामिल भूमि के क्रय विक्रय पर प्रतिबंध लगा दिया गया है, प्रतिबंध लगा दिया गया है। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। ये आप देखिए 26 जुलाई की बात है। 26 जुलाई 2022 को देश में नई घोषित 5 रामसर साइट्स में मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले के माधव राष्ट्रीय उद्यान में स्थित सांख्य सागर झील को भी शामिल किया गया है। ये कहाँ है? शिवपुरी में। और मध्य प्रदेश का 2 दशक बाद दूसरी रामसर साइट मिली है। और इससे पहले आप देखेंगे भोपाल के बड़ा तालाब भोजताल को रामसर साइट का दर्जा मिल चुका है। याद रहे प्रदेश की 3 आर्द्रभूमि इंदौर के सिरपुर आर्द्रभूमि, यशवंत सागर और सांख्य सागर को रामसर साइट के रूप में घोषित करने के लिए भारत सरकार को प्रस्ताव भेजा गया था। केंद्रीय वन, पर्यावरण और जलवायु मंत्रालय ने रामसर संधि के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व के 5 नए आर्द्रभूमि स्थल नामित किए थे, जिनमें तमिलनाडु में 3 आर्द्रभूमि स्थल, एक करीकीली पक्षी अभ्यारण्य, पल्लीकरनई मार्श रिजर्व फॉरेस्ट और पिचवरम मैंगो, मिजोरम में एक आप देखिए पाला आर्द्रभूमि और मध्य प्रदेश में एक आर्द्रभूमि स्थल सांख्य सागर शामिल है। इस प्रकार देश में रामसर स्थलों की कुल संख्या 49 से बढ़कर 54 हो गई है। और झील संरक्षण के संबंध में इराक के ईरान के किसमें ईरान के रामसर नगर में 1971 में हुई एक अंतर्राष्ट्रीय संधि के आधार पर अंतर्राष्ट्रीय महत्व की वेटलैंड साइट्स की सूची संधारित की जाती है। आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया जाता है? एक क्वेश्चन आपसे है, आप लोग इसका आंसर बताइएगा। अगली खबर है आपकी 27 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश के प्रमुख सचिव एवं प्रबंध संचालक टूरिज्म बोर्ड शिव शेखर शुक्ला ने बताया कि world travel market responsible tourism India award की मेजबानी भोपाल करेगा। और इसके साथ ही मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड द्वारा I A D T O I M P chapter association of domestic tour operators of India के सहयोग से रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म पर एक अंतर्राष्ट्रीय संगोष्ठी भी आयोजित की जाएगी। और 30 अगस्त 2022 से शुरू होने वाले ये कार्यक्रम 10 सितंबर 2022 22 तक चलेंगे और इसके अंतर्गत यूके, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका, फ्रांस सहित विभिन्न देशों के प्रतिनिधियों वाली एक आईसीआरटी टीम मध्य प्रदेश के विभिन्न गंतव्यों का दौरा करेगी। और टीम का नेतृत्व आईसीआरटी के संस्थापक निदेशक और रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म पार्टनरशिप पार्ट, पार्टनरशिप के पार्टनरशिप के प्रबंध निदेशक डॉक्टर हेरोल्ड गुडविन करेंगे। यह टीम प्रदेश की समृद्ध विरासत स्थलों और ग्रामीण पर्यटन के विकसित गांवों का अवलोकन करेगी और साथ ही प्रदेश में विभिन्न जिलों में ग्राम स्टे, स्थानीय भ्रमण, पारंपरिक व्यंजन और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में भी शिरकत करेगी, शामिल होगी। यह टीम मध्य प्रदेश यह टीम मंडला में project clean destination, solid waste management project responsible souvenir और ओरछा में प्रोजेक्ट हम सफर की समीक्षा भी करेगी। याद रहे, international centre for responsible tourism ऐसे प्रबुद्ध जनों का एक नेटवर्क है जो केपटाउन घोषणा का समर्थन करते हैं। इसमें कई सहयोगी संगठन और समृद्ध केंद्र हैं। इसकी स्थापना 2002 में हेरोल्ड गुडविन द्वारा पर्यटन गंतव्यों में रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म और 2002 के केपटाउन घोषणा के परिणाम स्वरूप की गई थी। और आईसीआरटी नेटवर्क के सदस्य रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म के अवधारणा को विकसित करने और बढ़ावा देने का प्रयास करते हैं और international centre for responsible tourism द्वारा 2004 से वर्ल्ड रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड की शुरुआत की गई है। और इस अवार्ड इस अवार्ड का उद्देश्य विश्व में रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म को बढ़ावा देना और संस्थाओं द्वारा इस क्षेत्र में किए जा रहे अच्छे कार्यों के संबंध में जागरूकता करना है। और वर्ल्ड रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड 10 विभिन्न श्रेणियों में दिया जाता है। अभी तक यह अवार्ड कार्यक्रम लंदन में डब्ल्यू टी एम में होता था। पहली बार भारत एवं सब कॉन्टिनेंट का अवार्ड लंदन से बाहर भोपाल में होने जा रहा है। इस अवार्ड में भारत के अतिरिक्त पाकिस्तान, श्रीलंका, इंडोनेशिया, भूटान, मलेशिया, नेपाल आदि देश के हिस्सा लेंगे। अवार्ड के विजेता का अंतर्राष्ट्रीय ज्यूरी द्वारा चयन किया जाएगा, जिसके अध्यक्ष डॉक्टर हेराल्ड गुडविन होंगे। और इस अवार्ड की प्रमुख श्रेणियां देखें तो इसमें आप देखेंगे डीकार्बोनाइजिंग ट्रैवल एंड टूरिज्म और sustaining employees and community through pandemic, destination building, building back better post Covid और increase diversity in tourism, how in how inclusive is our industries और reducing plastic waste in the environment, going the local economic benefit, access for the differently differently abled as travellers, employees and holiday makers, increase tourism contribution to nature, natural heritage and biodiversity, conserving water and improving water security and supply for neighbours, contributing to cultural heritage इसमें शामिल है, ये देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। आगे आप देखेंगे 28 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि मेरी गिरदावरी मेरा अधिकार और मैं अब किसान अपनी फसल की जानकारी M P app, M P Kisan app के माध्यम से दर्ज कर सकेंगे। इस जानकारी का उपयोग फसल हानि न्यूनतम समर्थन मूल्य योजना, भावांतर योजना, किसान क्रेडिट कार्ड, कृषि ऋण में किया जाएगा। किसान अपनी फसल की जानकारी 1 अगस्त से 15 अगस्त 2022 तक दर्ज करा सकते हैं और किसान की इस जानकारी का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एवं पटवारी से सत्यापन होगा। मेरी गिरदावरी मेरा अधिकार में किसानों को यह सुविधा उपलब्ध कराई, करवाई गई है और वे अपने खेत से ही स्वयं फसल की जानकारी एमपी किसान ऐप पर दर्ज कर, कर अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। और किसान इस ऐप पर लॉगिन कर फसल स्वयं घोषणा, दावा, दावा आपत्ति ऑप्शन पर क्लिक कर करके अपने खेत को जोड़ सकते हैं। और खाता जोड़ने के बाद खाते की समस्त खसरा की जानकारी ऐप में उपलब्ध होगी और उपलब्ध खसरा की जानकारी में किसी भी खसरे पर क्लिक करने पर एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से जानकारी उपलब्ध होगी और किसान के सहमत होने पर एक क्लिक से फसल की जानकारी को दर्ज किया जा सकेगा और संभावित फसल की जानकारी से असहमत होने पर खेत में बोई गई फसल की जानकारी खेत में उपस्थित होकर लाइव फोटो के साथ दर्ज की जा सकती है। ये भी देखने को मिलेगा, किसानों के लिए अच्छी पहल है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखिए 28 जुलाई 2022 को केंद्र सरकार के कृषि एवं किसान मंत्रालय ने उद्यानिकी एवं खाद्य प्रसंस्करण राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार भारत सिंह चौहान के भोपाल की करौंद मंडी परिसर में फूलों के लिए मध्य प्रदेश के पहले एयर वेंटिलेटेड फ्लावर डोम बनाने के प्रस्ताव पर स्वीकृति दी है। और राज्य मंत्री भारत सिंह कुशवाहा ने कहा है कि फूलों की खेती करने वाले किसानों को एयर वेंटिलेटेड फ्लावर डोम के बन जाने से अपनी फसल का वाजिब दाम प्राप्त करने में मदद मिलेगी और मंडी में आए किसानों को अच्छे दाम नहीं मिलने की स्थिति में फूलों को रखने की सुविधा भी मिल जाएगी और अच्छे दाम मिलने पर किसान उन्हें बेच सकेंगे और ऐसे किसान बिचौलियों के शोषण से भी मुक्त होंगे और फूलों की खेती लाभ का व्यवसाय बनेगी। और राज्य मंत्री ने भी कहा कि भोपाल में एक सौ अस्सी दशमलव इक्यावन लाख रुपए लागत से यह एयर वेंटिलेटेड फ्लावर डोम बनाया जाएगा और प्रदेश का यह पहला डोम है। इसको विभाग की एम आई डी एच योजना में शामिल किया गया है। इसके साथ ही अन्य स्थानों पर आवश्यकता के अनुसार एयर वेंटिलेटेड फ्लावर डोम बनाए जाएंगे। ये भी आपको देखने को मिलेगा। अगली खबर है, आप देखेंगे 28 जुलाई 2022 को हैदराबाद में 24वीं वर्ल्ड एजुकेशन समिट में मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा विभाग को government sector initiative award to promote digital learning मिला है। और इनोवेशन इन एजुकेशन विषय पर अंतर्राष्ट्रीय समारोह में उच्च शिक्षा आयुक्त दीपक सिंह ने पुरस्कार लिया है। और दीपक सिंह ने कहा है कि प्रदेश को यह पुरस्कार राष्ट्रीय शिक्षा नीति के परिप्रेक्ष्य में डिजिटल लर्निंग के रूप में उत्कृष्ट कार्य करने पर मिला है। इस प्रोत्साहन से भविष्य में भी प्रदेश उच्च शिक्षा के क्षेत्र में बेहतर कार्य कर सकेगा। और आप देखेंगे कि विभाग द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने के साथ ही स्किल डेवलपमेंट के लिए व्यावसायिक विषय प्रोजेक्ट इंटर्नशिप, इंटर्नशिप अप्रेंटिस अप्रेंटिस और कम्युनिटी एंगेजमेंट जैसी गतिविधियों से विद्यार्थियों को रोजगार से जोड़ने का कार्य किया गया है। और याद रहे, मध्य प्रदेश में सभी शासकीय विश्वविद्यालयों में डिजी लॉकर की व्यवस्था उपलब्ध है। इससे छात्रों को कहीं भी अपनी अंक सूची, उपाधि, डुप्लीकेट मार्कशीट, माइग्रेशन आदि प्रमाण पत्र उपलब्ध हो सकेंगे। और विभाग द्वारा नवाचार डिजिटल इनिशिएटिव्स, एकीकृत पोर्टल का निर्माण, ऑनलाइन प्रवेश, ई शिक्षा और ई कंटेंट निर्माण, ऑनलाइन ट्रेनिंग, वर्चुअल क्लासेस और दूरदर्शन के माध्यम से शिक्षण कार्य किए जा रहे हैं। तो आप देखें, कोरोना महामारी में हमें डिजिटल होना भी पड़ेगा, क्योंकि इस तरह की महामारी पता नहीं कब आ जाए और कब शिक्षा पर आप देखते हैं कि बच्चे परेशान हो जाएं, स्कूल बंद हो जाएं। अगली खबर 29 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कुशाभाऊ ठाकरे सभागार में अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन नीति विश्लेषण संस्थान द्वारा तैयार किए गए जिलेवार वित्तीय समावेशन सूचकांक रिपोर्ट का विमोचन किया है। इस कार्यक्रम में नाबार्ड की पुस्तिका का विमोचन भी किया गया है। यह मध्य प्रदेश की यह पहली वित्तीय समावेशन रिपोर्ट है। Atal Bihari Vajpayee institute of good governance and policy analysis ने यह रिपोर्ट तैयार की है। रिपोर्ट प्रदेश के विकास में मार्गदर्शन का काम करेगी। भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर महेश कुमार जैन ने कहा है, मध्य प्रदेश को वित्तीय समावेशन के लिए five C approach, content capacity, community communications और कोलेबरेशन को अपनाना चाहिए और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों को मजबूत करने पर ध्यान देने की जरूरत है। और आप देखें, संस्थान के मुख्य कार्यपालन अधिकारी जीबी रश्मि ने बताया कि प्रदेश समावेशन सूचकांक वित्तीय वर्ष 2019-20 और 2020-21 के लिए तैयार किया गया है और सूचकांक में राज्य में वित्तीय समावेशन में हुई प्रगति के मामले तथा मांग और आपूर्ति संकेतकों को शामिल किया गया है। और वित्तीय समावेशन के स्तर पर आकलन करने के लिए वित्तीय सेवाओं के उपयोग में पहुंच, उपयोग के आयामों और बाधाओं का उपयोग किया गया है। और सूचकांक में वित्तीय समावेशन के विभिन्न पहलुओं पर शून्य से एक का स्कोर दिया गया है और राज्य ने पिछले दो वर्षों में अपने वित्तीय समावेशन स्कोर में जीरो दशमलव दो सौ अड़तीस से जीरो दशमलव दो सौ तिरासी तक सुधार किया है। और इस रिपोर्ट के अनुसार बैंकिंग सुविधा में शाजापुर, मंडला, बड़वानी, भिंड, मुरैना, सतना, दतिया जैसे सोलह जिले पिछड़े हुए हैं और इनमें जनजाति बहुल जिले ज़्यादा हैं, जबकि भोपाल, इंदौर, रायसेन, धार सहित सत्रह जिलों का प्रदर्शन अच्छा रहा है। क्या रहा है? अच्छा रहा है। और आप देखें, बैंक में खाता खुलवाने सहित वित्तीय लेन देन, एटीएम का उपयोग और डिजिटल बैंकिंग की दृष्टि से जिलों को तीन श्रेणी, श्रेणी उच्च वित्तीय समावेशन जिले, मध्यम वित्तीय समावेशन जिले और कम वित्तीय समावेशन जिले में वर्गीकृत कर रिपोर्ट तैयार की गई है। और इस रिपोर्ट का औसत सूचकांक जीरो दशमलव दो सौ अड़सठ रखा गया है। जीरो दशमलव छह सौ चालीस के सूचकांक के साथ भोपाल जिले ने वित्तीय समावेशन सूचकांक में अग्रणी स्थान हासिल किया। इस श्रेणी में सत्रह जिले हैं और जिन्हें आप देखें जीरो दशमलव तीन सौ उन्नीस से जीरो दशमलव छह सौ चालीस अंक हासिल हुए। इस अध्ययन में नीति आयोग ने चिन्हित आकांक्षी जिले विदिशा, राजगढ़, दमोह, गुना, छतरपुर, खंडवा, बड़वानी, सिंगरौली की स्थिति बहुत प्रस्तुत की गई है। और उच्च स्तरीय उच्च वित्तीय समावेशन जिले में भोपाल, इंदौर, होशंगाबाद, हरदा, धार, जबलपुर, सीहोर, उज्जैन, रतलाम, ग्वालियर, नीमच, देवास, रायसेन, छिंदवाड़ा, झाबुआ, नरसिंहपुर और राजगढ़ है।
मध्यम वित्तीय समावेशन जिले में आप देखें शहडोल, बालाघाट, दमोह, सागर, मंदसौर, कटनी, पन्ना, सीधी, छतरपुर, अनूपपुर, बैतूल, विदिशा, उमरिया, सिवनी, अशोकनगर, गुना और खरगोन जिले शामिल हैं। और इन जिलों में आप देखिए जीरो दशमलव दो सौ उनतीस से जीरो दशमलव तीन सौ सोलह अंक प्राप्त किए गए हैं। और कम वित्तीय समावेशन जिले, इसमें शाजापुर, मंडला, बड़वानी, खंडवा, दतिया, डिंडोरी, सतना, टीकमगढ़, श्योपुर, अलीराजपुर, बुरहानपुर, रीवा, सिवनी, सिंगरौली, भिंड और मुरैना जिले शामिल हैं। इन जिलों ने जीरो दशमलव एक सौ एक से जीरो दशमलव दो सौ बाईस अंक प्राप्त किए हैं। और अध्ययन में बताया गया है कि बैंक अधिकारियों से बातचीत में अनिच्छा के चलते जनजातीय समाज के लोग बैंक जाने से बचते हैं। ग्राहक सेवा केंद्रों से भी उनके संबंध अच्छे नहीं बन पा रहे हैं। और देखिए जो कर्मचारी रहते हैं बैंकों के, इनका जो बर्ताव रहता है वो भी आप देखते हैं इसमें बहुत बड़ी बाधा माना जाता है। वो मदद करने की जगह आप देखिए बेवकूफ़ बनाते हैं, आपको डांट के भगा देते हैं लोगों को। ये 29 जुलाई 2022 की घटना है। इस दिन चंडीगढ़ में international tourism conclave and travel award के आठवें संस्करण में मध्य प्रदेश टूरिज्म ने राष्ट्रीय स्तर के दो अवार्ड जीते हैं। और मध्य प्रदेश पर्यटन को अपने फेयर्स फेस्टिवल्स को बढ़ावा देने और मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम को वेल मेंटेड मेंटेड होटल्स के लिए अवार्ड से सम्मानित किया गया है। मध्य प्रदेश पर्यटन की ओर से उप संचालक युवराज पडोले एवं महाप्रबंधक सुरेंद्र प्रताप सिंह ने अवार्ड प्राप्त किए। उप संचालक आयोजन विपणन टूरिज्म बोर्ड युवराज पडोले ने पीपीटी से प्रदेश के पर्यटन गंतव्यों और टूरिस्ट आकर्षण के अन्य पहलुओं को संक्षिप्त विवरण दिया है। और उन्होंने बताया कि मध्य प्रदेश में वन्य जीव सफारी, प्राकृतिक सुंदरता, साहसिक गतिविधियां, कैंपिंग, वाटर स्पोर्ट, स्वादिष्ट व्यंजन, विरासत स्थल, जनजातीय संस्कृति, हस्तशिल्प, वेलनेस और माइंडफुल पर्यटन की अपार संभावनाएं भी हैं, ये भी कहा जा रहा है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। इकतीस जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश लोक सेवा संचालनालय ने राज्य स्तरीय शालेय खेलकूद प्रतियोगिता के वार्षिक कैलेंडर वर्ष 2022-23 में मलखंभ, योगा, तलवारबाजी, पिट्टू जैसे पारंपरिक खेलों को शामिल कर संशोधित कैलेंडर जारी किया है। और इसमें आपको देखने को मिलेगा लोक शिक्षा संचालनालय ने सभी संभागीय संयुक्त संचालक और जिला शिक्षा अधिकारियों को संशोधित कैलेंडर से संबंधित निर्देश जारी किए हैं। स्कूल शिक्षा, स्वतंत्र प्रभार एवं सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार की पहल पर राज्य स्तरीय शालेय खेलकूद प्रतियोगिता के वार्षिक कैलेंडर वर्ष 2022-23 में इन खेलों को शामिल किया गया है। और मलखंभ मध्य प्रदेश की राजकीय खेल है। राज्य मंत्री परमार की इस पहल से प्रदेश में स्थानीय परंपरागत खेलों को बढ़ावा मिलेगा। और याद रहे, पूर्व में 13 जुलाई को राज्य स्तरीय शालेय खेलकूद प्रतियोगिताओं के वार्षिक कैलेंडर पर 2022-23 के लिए खेलों की सूची जारी की गई थी। तो इस तरह से आप देखेंगे कि जुलाई 2022 में मध्य प्रदेश में जो घटनाएं घटी हैं उनका एक ओवरव्यू है। एक से दो बार इन क्लासों को देख लीजिए आप लोग। जुलाई के बाद अगस्त आता है और अगली क्लास में हम लोग अगस्त 2022 में जो भी घटनाएं घटी हैं मध्य प्रदेश में उनके बारे में भी एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। आपका कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं। ठीक है, पढ़ते रहिए आप लोग, मेहनत करते रहिए।